फ्रेंड्स, Cashify सेल से जो मैंने iPhone 12mini ऑर्डर किया था 4 जून को, आज उसका डिलीवरी हो गया है और देख सकते हैं जो डेट है वो 10 जून है। तो लगभग इसमें 6 दिन लगे हैं डिलीवर होने में। और जो इसका मुझे डिलीवरी मिला है वो ब्लू डार्ट की तरफ से मिला है। और इसका इन्फॉर्मेशन मैंने अपने चैनल पर शेयर किया था, जिसमें कि आप प्राइस देख सकते हैं थर्टी थाउजेंड रुपीज़ शो कर रहा है। लेकिन यहाँ पर मैंने दो ऑफर का यूज़ किया है और दो ऑफर का यूज़ करने के बाद जो मुझे इसकी एक्चुअल कॉस्ट पड़ी है वो twenty eight thousand six hundred twelve rupees, जो मैं आगे वीडियो में आपको एक्सप्लेन कर दूंगा। फिलहाल इस मोबाइल को जल्दी से ओपन करके देखते हैं कि क्या कंडीशन है, क्या क्वालिटी है। और ये कुछ इस तरह की बॉक्स पैकेजिंग है, मैं इसको जल्दी से ओपन कर लेता हूँ। और जो मैंने इसका प्राइस पे किया है ये ऑनलाइन में अभी तक सबसे बेस्ट और सबसे कम प्राइस है आज की डेट तक में अगर देखा जाए तो। मैं जल्दी से ओपन करके निकाल लेता हूँ। तो यहाँ पर फ़ोन प्रो का बॉक्स है और कुछ इस तरह की कंडीशन, और यहाँ पर भी तीनों तरफ सील लगा हुआ है। मैं इनको ओपन कर लेता हूँ। और यहाँ बॉक्स के नीचे भी आप इसकी इंफॉर्मेशन रीड कर सकते हैं। पहले जो फ़ोन प्रो के बॉक्स आया करते थे फ्रेंड्स वो कुछ इस तरह के हुआ करते थे, लेकिन अब इन्होंने काफ़ी चेंज कर दिया बॉक्स के अंदर भी। और इसके अंदर जो ये बॉक्स निकला है इसके अंदर इन्होंने फ़ोन को डाल के दिया है, इसको हम अभी चेक कर लेंगे। ये इसका इनवॉइस बिल देख सकते हैं और बैक साइड में ये इसकी वारंटी टर्म एंड कंडीशन के बारे में लिखा हुआ है। यहाँ पर एक power adaptor मिला है और इसकी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ पर रीड कर सकते हैं। ये Cashify का सर्टिफाइड power adaptor है, 20 वॉट। और कुछ इस क्वालिटी में ये इसका चार्जिंग केबल, और यहाँ पर इसके दोनों कनेक्टर आप देख सकते हैं। ये type C to lightning connector के साथ है और कुछ इस तरह की केबल क्वालिटी है। ये भी Cashify सर्टिफाइड केबल है, ओरिजिनल नहीं है एप्पल की। और यहाँ पर कुछ नहीं है बॉक्स के अंदर। और जो हमें Handset मिला है फ्रेंड्स वो कुछ इस क्वालिटी का है। मैं एक बार डिस्प्ले को क्लीन कर लेता हूँ। और ये गुड कंडीशन में मैंने ऑर्डर किया था, तो गुड कंडीशन में जो मैंने एक iPhone XS पहले भी ऑर्डर किया है Cashify से, जिसका वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा। और उसकी कंडीशन सच में बहुत अच्छी मिली थी, उसके अंदर कोई भी स्क्रैच और डेंट नहीं मिला था। लेकिन इस बार देखते हैं कि गुड कंडीशन में कितने स्क्रैच और डेंट यहाँ पर देखने के लिए मिलते हैं। तो यहाँ पर मैंने उसको माइक्रोफाइबर क्लॉथ की हेल्प से काफ़ी अच्छे से क्लीन कर लिया है। और यहाँ डिस्प्ले पर देखिए, यहाँ पर कुछ स्क्रैच देखने के लिए मिल रहे हैं, जैसे कि ये, और इस तरफ भी है। और यहाँ पर भी आपको छोटे-छोटे काफ़ी सारे माइनर स्क्रैच देखने के लिए मिलेंगे, इस तरफ भी है। और ये नीचे की तरफ यहाँ पर ये देखिए, तो यहाँ पर माइनर स्क्रैच काफ़ी सारे हैं डिस्प्ले पर, इस तरफ तो काफ़ी ज़्यादा है। यहाँ देख सकते हैं इस तरफ से लाइट के रिफ्लेक्शन से आपको दिख पा रहा होगा। और ये इसके कैमरा के ऊपर देखते हैं तो कैमरे के ऊपर भी बहुत हल्का सा निशान आया हुआ है, बट I hope कि ये कैमरा रिजल्ट पर कोई इफेक्ट नहीं करेगा, वो हम आगे चेक कर लेंगे। और ये इसका ईयर पीस, तो ईयर पीस थोड़ा सा गंदा है देखने में, ये देखिए बहुत अच्छे से क्लीन नहीं है।
और ये इसके लेफ़्ट साइड में इसका रिंगर बटन। और नीचे की तरफ देखते हैं तो काफ़ी ज़्यादा गंदा लग रहा है देखने में। ये देखिए माइक के जो होल्स हैं यहाँ पर काफ़ी डस्ट देखने के लिए मिल रहा है। और ये इसके स्पीकर ग्रिल के अंदर भी देखिए काफ़ी ज़्यादा डस्ट भरा हुआ है। पहले जो मैंने आईफोन टेन एस ऑर्डर किया था वो काफ़ी अच्छे से क्लीन था। और इसके स्क्रूज़ को भी ध्यान से देखिए, स्क्रूज़ भी काफ़ी गंदे लग रहे हैं देखने में। और यहाँ चार्जिंग जैक इसके अंदर देखने की कोशिश करते हैं। और यहाँ पर देखिए चार्जिंग जैक अंदर से भी गंदा लग रहा है देखने में, यहाँ पर भी डस्ट भरा हुआ है इसके अंदर। बट इसके जो पिन है, चार्जिंग पिन काफ़ी क्लीन है। और इस तरफ देख लेते हैं तो यहाँ पर कोई स्क्रैच और डेंट नहीं है, टॉप में भी कोई स्क्रैच डेंट नहीं है। और ये बैक साइड में सबसे इम्पोर्टेंट है कैमरा लेंस को देख लेते हैं कि इसके ऊपर स्क्रैच ना हो। और यहाँ पर देखिए मैं इसको फिर से क्लीन कर लेता हूँ। तो मैंने फ्रेंड्स इसको काफ़ी बार क्लीन किया है। जो नीचे वाला लेंस है यहाँ पर कुछ छोटे छोटे दो डॉट से लग रहे हैं और जो ऊपर का लेंस है वो काफ़ी अच्छे से क्लीन है, बट कोई मेजर यहाँ पर स्क्रैच या डेंट नहीं है कैमरा लेंस के ऊपर। और अंदर भी कोई डस्ट पार्टिकल देखने में नहीं लग रहा है। और ये इसका माइक इस तरह से देख सकते हैं काफ़ी क्लीन है। और बैक साइड से जो ग्लास है यहाँ पर भी कोई स्क्रैच देखने के लिए नहीं मिल रहा है। बैक साइड से काफ़ी क्लीन है ग्लास। मैं इसको जल्दी से कर लेता हूँ ऑन। यहाँ पर फ़ोन ऑन हो गया है और मैं इसके अंदर जियो का सिम इंसर्ट कर लेता हूँ। और यहाँ पर लो बैटरी का भी मैसेज आ गया है। तो देख सकते हैं यहाँ पर एल टी लिखा आ गया है और एक डेमो कॉल करके देख लेते हैं।
Your daily data balance is one point.
तो यहाँ पर सिम सपोर्ट कर रहा है प्रॉपर। और सबसे पहले चलते हैं इसके बैटरी हेल्थ के अंदर और देखते हैं कि गुड कंडीशन में हमें कितना बैटरी हेल्थ मिलता है। तो यहाँ पर देखिए 84% है। और हम चेक करेंगे थ्री टूल के अंदर कि कितने पार्ट यहाँ पर रिप्लेस देखने के लिए मिलते हैं। और अगर मैं जनरल के अंदर जाता हूँ, अबाउट के अंदर ये देखिए यहाँ पर H N forward slash A, तो ये इंडियन वेरिएंट है। और सॉफ्टवेयर वर्जन अभी इसके अंदर 14.7.1, ये देखिए यहाँ पर सिक्सटी फोर जी बी और फर्स्ट बूट के बाद fifty four point seventy one G B available. और एक बार इसका सॉफ्टवेयर अपडेट चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पर हमें आई ओ एस 16.5 का अपडेट देखने के लिए मिल रहा है जो कि four point zero one G B का है। तो ये मैं बाद में अपडेट कर लूँगा वाईफाई कनेक्ट करने के बाद। पहले मैं आपको दिखाता हूँ इसका डिस्प्ले। तो ये देखिए यहाँ पर ट्रू टोन ये वर्क कर रहा है। और अगर मैं आपको डिस्प्ले की क्वालिटी दिखाता हूँ या फिर आपको येलो टिंट नहीं दिखना चाहिए, जो डिस्प्ले की क्वालिटी है वो देखने में काफ़ी अच्छी लग रही है। और आप भी कमेंट करके बताइएगा फ्रेंड्स कि आपको क्या लगता है। तो मैंने इससे पहले जो आईफोन टेन एस ऑर्डर किया था cashify से, आप उसका वीडियो देख सकते हैं, मेरे चैनल पर अवेलेबल है। और साउंड क्वालिटी टेस्ट करने के लिए मैं इसको प्ले करता हूँ और देखते हैं कि किस तरह का यहाँ पर हमें साउंड से और अभी देखा आपने कि ये फ़ोन स्विच ऑफ हो गया क्योंकि इसका बैटरी कम था। मैं पहले इसको चार्ज कर लेता हूँ और फिर उसके बाद वापस से कंटिन्यू करते हैं। तो चार्ज करने के लिए मैं इसी की एसेसरीज़ का यूज़ करता हूँ और ये भी चेक हो जाएगा कि एसेसरीज़ प्रॉपरली वर्किंग है या नहीं। यहाँ पर मैंने कनेक्ट कर लिया है और ये देखिए यहाँ पर पावर आ गया है। तो इसको थोड़ी देर पहले चार्ज कर लेता हूँ और उसके बाद वापस से कंटिन्यू करता हूँ। मैंने इसको half an hour continue charge किया है और बैटरी परसेंटेज आ गया है forty seven percent. Half an hour में काफ़ी जल्दी चार्ज किया है इसने, लेकिन टेन परसेंट पर जो एकदम से फ़ोन स्विच ऑफ हो गया वो नहीं होना चाहिए था। मे भी हो सकता है बैटरी का कुछ इशू हो, जो हम आगे बैटरी टेस्ट में चेक कर लेंगे। पहले इसका चेक कर लेते हैं एक बार कैमरा। ये वन एक्स में फ़ोटो, ये अल्ट्रा वाइड और ये फ्रंट कैमरे का photo. Photo focus proper work कर रहा है, देख सकते हैं। तो ये जो फ़ोटो लिया था नॉर्मल वन एक्स में कुछ इस तरह की पिक्चर क्वालिटी है। काफ़ी जूम किया है मैंने, ये देखिए बहुत हद तक जूम करने के बाद भी जो यहाँ पर पिक्सल्स हैं वो बहुत अच्छे से मेंटेन है। और ये अल्ट्रा वाइड में जो फ़ोटो लिया है तो ये भी मैं काफ़ी जूम कर रहा हूँ, तो कुछ इस तरह की पिक्चर क्वालिटी देखने के लिए मिलेगी। और जो इसके कलर्स हैं यहाँ पर काफ़ी नेचुरल हैं, देख सकते हैं ऑब्जेक्ट के साथ कंपेयर करके। और ये जो मैंने फ्रंट कैमरे फ़ोटो लिया है इसकी भी क्वालिटी आप देख सकते हैं यहाँ पर, ये देखिए काफ़ी अच्छी डिटेल्स यहाँ पर देखने के लिए मिल रही हैं। और अगर मैं अपने फेस को दिखाता हूँ तो यहाँ पर भी देख सकते हैं जो स्किन टोन है मेरा वो बहुत हद तक नेचुरल लग रहा है देखने में और काफ़ी अच्छा यहाँ पर रिजल्ट फ्रंट कैमरे का देखने में लग रहा है। और साउंड क्वालिटी टेस्ट करने के लिए मैं अपना ये वीडियो प्ले करके दिखाता हूँ।
iPhone11 Pro और iPhone 12 Pro तीनों फ़ोन के साथ मेरा बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है क्योंकि वो मैंने खुद से स्टोर पर जाकर टेस्ट किए और तब जाके वो मैंने परचेज़ किए।
ये फुल वॉल्यूम है।
लेकिन मुझे काफ़ी सारे ऐसे कमेंट मिले जहाँ पर लोग ये पूछते हैं कि उनके घर के आसपास Cashify का स्टोर नहीं है तो क्या वो ऑनलाइन परचेज़।
तो फ्रेंड्स दोनों स्पीकर बहुत अच्छे से वर्क कर रहे हैं और साउंड क्लैरिटी भी काफ़ी अच्छी है। ये वॉल्यूम डाउन, वॉल्यूम अप, यहाँ पर रिंगर बटन और जो उसका हैप्टिक फीडबैक है वो भी काफ़ी अच्छा है। और ये पावर बटन, सारे बटन वर्किंग है। बाकी हम इसको थ्री टूल से भी चेक करते हैं। और यहाँ पर मैं इसको लैपटॉप के साथ कनेक्ट कर लेता हूँ। तो मोबाइल में देख सकते हैं 44% बैटरी परसेंटेज और यहाँ पर भी 44% है। और जो हमें मोबाइल के अंदर बैटरी हेल्थ मिला था 84%, यहाँ पर भी 84% बैटरी हेल्थ शो कर रहा है। इसका मॉडल नंबर यहाँ पर आप क्रॉस चेक कर सकते हैं और ये भी इसका सीरियल नंबर यहाँ पर मैच कर रहा है, ठीक है। लेकिन काफ़ी अजीब बात है कि प्रोडक्ट टाइप यहाँ पर आईफोन 13 लिखा आ रहा है और आई ओ एस वर्जन 14.7 जैसे कि मैंने आपको पहले दिखाया था। और चार्ज टाइम देख सकते हैं 770 टाइम्स। और यहाँ व्यू वेरिफिकेशन रिपोर्ट इसका चेक कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पर जो हमें इसका वेरिफिकेशन रिपोर्ट देखने के लिए मिल रहा है उसमें टेस्ट रिजल्ट देख सकते हैं, सारी वैल्यूज़ नॉर्मल है। यहाँ पर एक्स फैक्ट्री वैल्यू और ये रीड वैल्यू दोनों के अंदर अगर सिमिलरिटी दिखाई देगी तो ये नॉर्मल लिखा आएगा। अगर यहाँ पर वैल्यूज़ डिफरेंट आती हैं तब यहाँ पर आपको चेंजेस देखने के लिए मिल सकते हैं। तो देखा जाए तो इसके अंदर कोई पार्ट तो रिप्लेस नहीं है, कोई पार्ट चेंज नहीं है। और ये इसका टेस्टिंग स्कोर 98% और प्रोडक्शन डेट है 20 दिसंबर 2020।
और डिवाइस मॉडल और कलर में भी देख सकते हैं 12 मिनी, यहाँ पर देखिए फ्रंट ब्लैक और रियर ब्लू, जो कि यहाँ पर भी ब्लू कलर के साथ हमें ये डिवाइस रिसीव हुआ है। और थ्री टूल के लिए काफ़ी लोग पूछते हैं मुझसे कि ये सॉफ्टवेयर आप कहाँ से डाउनलोड किया है, तो ये इसका वेबसाइट है, देख सकते हैं W W dot three U dot com. यहाँ से आप इसको सिंपली डाउनलोड कर सकते हैं इस पर क्लिक करके। और अब मैं दिखाता हूँ आपको कि मैंने इसके अंदर किस तरह से ऑफर्स का यूज़ किया था। तो ये देखिए, ये ऑर्डर प्लेसमेंट का स्क्रीनशॉट है, जिसमें up to one thousand coupon code मैंने यूज़ किया है और वो यूज़ करने के बाद thirty thousand ninety nine rupees से प्राइस यहाँ पर आ गया twenty nine thousand four hundred ninety seven. इसके बाद फ्रेंड्स मैंने इसके अंदर यूपीआई के थ्रू पेमेंट किया है, जिसमें अप टू थ्री परसेंट का हमें ऑफ देखने के लिए मिलेगा। और इसके लिए मैंने पेटीएम के थ्रू पेमेंट किया है, यहाँ पर देख सकते हैं। ये ऑफ़र सेलेक्ट करने के बाद जो मैंने इसका फाइनल अमाउंट पे किया है वो twenty eight thousand six hundred twelve rupees, जो आप इसके इनवॉइस बिल पर भी देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स कुछ इस तरह की मुझे क्वालिटी और कंडीशन मिली है इस फ़ोन की। अगर मैं बात करूं, यहाँ पर रियर साइड में देख सकते हैं काफ़ी अच्छी क्वालिटी है, कंडीशन है। पीछे की तरफ से कोई डेंट और स्क्रैच नहीं है, बट स्क्रीन पर काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर माइनर स्क्रैच देखने के लिए मिले हैं। और इससे पहले जो मैंने टेन एस ऑर्डर किया था उसकी कंडीशन तो बहुत अच्छी थी, उस पर कोई डेंट स्क्रैच नहीं थे फ़ोन पर, लेकिन उस फ़ोन के अंदर छोटा सा इशू था जिसके लिए आप उसकी वीडियो देख सकते हैं। मैं उसका लिंक वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मेंशन कर दूंगा। और सेवन डेज़ का रिप्लेसमेंट पॉलिसी पीरियड है और सिक्स मंथ की वारंटी है। तो मैं इसको लगभग एक हफ्ते यूज़ करूंगा और इसके अंदर मैं अपनी आईडी से लॉगिन करने के बाद काफ़ी सारी एप्लीकेशंस भी इंस्टॉल करूंगा और नेक्स्ट पार्ट टू वीडियो में इसका कैमरा और बैटरी टेस्ट डिटेल में आपके साथ लेकर आऊंगा। और जो फाइनल कंक्लूजन है कि फ़ोन परचेज करना चाहिए या नहीं, और जो इसकी प्राइस मैंने पे किया है वो वर्थ है या नहीं, वो आपको पार्ट टू वीडियो में सारी इन्फॉर्मेशन मैं शेयर कर दूंगा। तो उसके लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपके मन में कोई भी डाउट, क्वेरी, क्वेश्चन, कंसर्न आता है तो वो मुझे आप कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिएगा, मैं आपके हर कमेंट का रिप्लाई करूंगा। और मिलते हैं फिर किसी नई वीडियो में। Bye bye, take care. यहाँ पर मैं रेगर ब्रांड का वायरलेस चार्जर यूज़ कर रहा हूँ, तो यहाँ पर हम इसका वायरलेस चार्जिंग टेस्ट कर लेते हैं। ये देखिए, इसने चार्जिंग डिटेक्ट कर लिया है, तो वायरलेस चार्जिंग भी वर्किंग है।